नमस्कार। हमेशा खुश रहने का माइंडसेट कैसे अपनाएं? बड़े-बड़े लोग कैसे hamesha khush रहते हैं? क्या उनके जीवन में दुख नहीं आता है? क्या उनके जीवन में उदासी नहीं मिलती है? क्या उनके जीवन में कोई विपत्ति नहीं आती है? क्या उनके जीवन में कोई संकट नहीं आता है? आता है उनके जीवन में भी। सुख दुख तो हर इंसान के जीवन में आता है, चाहे कितना ही बड़ा खुशी इंसान क्यों ना हो इस दुनिया में, लेकिन उसके जीवन में भी दुख आता है। लेकिन जो इंसान hamesha khush रहते हैं और उनका माइंडसेट hamesha khush रहने वाला होता है, वो लोग कौन होते हैं? उनकी आदतें क्या है जो hamesha khush रहते हैं? बिल गेट्स कहते हैं, बिल गेट्स hamesha khush रहने का माइंडसेट अपनाते हैं और वो hamesha khush रहते हैं। तो आखिर बिल गेट्स ऐसा क्या करते हैं? बड़े-बड़े लोग होते हैं जो जीवन में hamesha khush रहते हैं, वो ऐसा क्या करते हैं? बड़े-बड़े लोग, ध्यान रखना, सबसे बड़ी बात, इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं आपको, बड़े-बड़े लोग सफलता और असफलता को समान रूप से देखते हैं। आप क्या करते हो? जीवन में कहीं से भी थोड़ी सी असफलता मिली, हताश, निराश होकर, उदास होकर बैठ जाते हो। आपको लगता है कि मेरा जीवन यही खत्म हो गया, आपको लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया। जो सफल लोग होते हैं ना, वो सफलता और असफलता दोनों को बराबर रखते हैं। उनके जीवन में सफलता मिलती है फिर भी वो ज्यादा उत्साहित नहीं होते, ज्यादा घमंड में नहीं आते, और उनके जीवन में असफलता मिलती है, ज्यादा दुखी नहीं होते, ज्यादा निराश नहीं होते, ज्यादा हताश नहीं होते। वो देखते हैं कि असफलता कैसे मिली है, उसको कैसे दूर करना है, उससे कैसे आगे बढ़ना है। तो वह सफलता और असफलता दोनों को एक तरीके से देखते हैं। और भगवान श्री कृष्ण गीता में भी स्वयं यही कहते हैं कि इंसान के जीवन में सुख दुख तो आते रहते हैं, इंसान को आगे बढ़ना होगा, इंसान को आगे चलते रहना होगा, तभी आप hamesha khush रह पाओगे अगर आप सफलता और असफलता दोनों को समान रूप से देखोगे। खुश रहने वाले लोग खुद पर भरोसा करते हैं, दूसरों पर नहीं करते। दूसरों के भरोसे बैठकर वो कहीं कोई काम नहीं करते, क्योंकि पता है दूसरों पर भरोसा करो, दूसरों से उम्मीद करो, जब वो उम्मीद टूटती है, जब वो भरोसा टूटता है तो कितना दुख होता है। hamesha khush रहने वाले लोग अपने आप पर भरोसा करते हैं, खुद पर भरोसा करते हैं, स्वयं पर बिलीव करते हैं। उनको पता है कि जो करना है जो हमको करना है। वो दूसरों के भरोसे नहीं बैठते हैं, वो दूसरों से उम्मीद नहीं करते। उनको पता है कि जब भरोसा टूटता है तो मन दुख होता है। इसलिए सफल लोग, इसलिए जो hamesha khush रहने वाले लोग होते हैं ना, वो स्वयं पर भरोसा करते हैं।
अपना काम, अपना लक्ष्य कैसे पाना है, खुद पर भरोसा करके आगे बढ़ते हैं। हमेशा खुश रहने वाले लोग पता है क्या करते हैं? वो दूसरों से तुलना नहीं करते। वो ये नहीं देखते कि सामने वाला गाड़ी लाया, सामने वाला बंगला खरीद लिया, सामने वाला का स्टेटस क्या है, वो दूसरों को देख देख कर चलते नहीं रहते हैं। आप क्या करते हो? आप दूसरों से अपनी तुलना करते हो और अंदर ही अंदर मन में दुखी होते रहते हो। जो सफल लोग होते हैं, जो हमेशा खुश रहने वाले लोग होते हैं ना, वो अपनी जिंदगी में अपनी मस्ती में जीते रहते हैं। दूसरे क्या कर रहे हैं उनसे कोई लेना देना नहीं। दूसरा कितने पैसे कमा रहा है, दूसरा कौन सी गाड़ी ला रहा है, दूसरा कौन सा बंगला ला रहा है, तो लाता होगा, आपको इससे क्या, आपको उससे देखकर दुखी होना से क्या मतलब? अपने हाल में जिए, अपनी मस्ती में जिए, दूसरों को देखकर क्या जीना। हमेशा खुश रहने वाले लोग हैं ना, दूसरों से तुलना नहीं करते। खुश रहने वाले लोग हमेशा सीखते रहते हैं, वो कुछ न कुछ जीवन में नया सीखते रहते हैं। वो कहीं एक जगह नहीं बैठते, वो ये देख, ये नहीं देखते हमारी पढ़ाई खत्म हो गई है अब हमें बस यहीं स्टॉप हो जाना है। नहीं, वो बिजनेस में, घर में, परिवार में, समाज में, अपने दोस्तों के साथ में कहीं ना कहीं हर चीज नया सीखते रहते, नए सीखते हुए आगे बढ़ते रहते, वो रुकते नहीं। हमेशा खुश रहने वाले लोग अपना मकसद तय करते हैं। उनका मकसद तय होता है कि मेरा यह लक्ष्य मुझे अचीव करना है, वो अपने मकसद की तरफ आगे बढ़ते रहते हैं। वो फालतू की बातों में दिमाग नहीं लगाते, वो फालतू की गपशप नहीं करते हैं, वो फालतू में अपना टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। उनका मकसद फिक्स रहता है। हमेशा खुश रहने वाले लोग, एक तो ध्यान रखना, जो खुश रहने वाले लोग होते हैं ना, हमेशा पर्याप्त नींद लेते हैं और दोस्तों से मिलते हैं, फैमिली में मिलते हैं, अपने परिवार से मिलते हैं, अपने यार दोस्तों से मिलते हैं। क्योंकि जब आप पर्याप्त नींद लेंगे, अपने दोस्तों से मिलेंगे, अपने समाज में मिलेंगे और थोड़ा बहुत आप फैमिलियर होंगे ना, तो आप भी हमेशा खुश रहेंगे। इसलिए जो सफल लोग होते हैं, इसलिए जो खुश रहने वाले लोग होते हैं ना, उनका माइंडसेट हमेशा ऐसा होते हैं और वो हमेशा ऐसी आदतें अपनाते हैं।